दोस्तों, Pushpa2 का बॉक्स ऑफिस पर जो बैटल होने वाला है वो Bollywood को एक साथ टक्कर दे सकता है। अब ये सवाल का जवाब हम इस वीडियो में देंगे कि आखिरकार कैसे Bollywood के, अ, फिल्मों को ये आराम से टक्कर देने वाली है या सबसे बड़ी फिल्म बनने वाली है Pushpa2। जी आपको बता दें कि अल्लू अर्जुन की Pushpa2 साउथ की सबसे बड़ी अवेटेड फिल्म है। साउथ ही नहीं कह सकते हैं, हम कह सकते हैं कि ये फिल्म एक ब्रांड है, पैन इंडिया इस फिल्म का काफी बेहतरीन तरीके से इंतजार किया जा रहा है। अगर बात करें साउथ वर्सेस Bollywood की, तो यहाँ पर Pushpa2 को लेकर जो एक्सपेक्टेशन है वो काफी ज्यादा हाई है। Not a regional cinema but pan India and global records पर भी ये फिल्म को बेंचमार्क के लिए सेट कर दिया गया है। अब बात करते हैं Pushpa2 के बॉक्स ऑफिस प्रोडक्शन की, क्योंकि वही आंकड़े आपको बताएंगे कि कैसे ये हिंदी फिल्मों के रिकॉर्ड को बड़े आराम से तोड़ सकती है या टक्कर की मात कर ली जाए तो इन फिल्मों को टक्कर आराम से दे सकती है। वो ये है कि Pushpa2 का क्रेज देखते हुए कहा जा रहा है कि कम से कम इस फिल्म का नेट कलेक्शन भी होगा ना, नेट कलेक्शन वो भी 80 करोड़ प्लस जाने वाला, 75 से 80 करोड़ प्लस जाएगा। और हिंदी बेल्ट का कलेक्शन जो है कम से कम 35 करोड़ प्लस होगा, 35 से 40 करोड़ प्लस होगा, क्योंकि पुष्पा 1 के डायलॉग्स और स्टाइल से हिंदी ऑडियंस ने काफ़ी अट्रैक्ट किया है और काफ़ी पुष्पा के फैंस भी आए हैं। आपको पता होगा कि हाल ही में, आ, एक लॉन्च इवेंट था पटना में, जी हाँ पटना में रखा गया था, और यहाँ पर जो लॉन्च इवेंट रखा गया इसमें 10,000 लोगों की व्यवस्था की गई थी और 50,000 से ज़्यादा लोग वहाँ पे पहुँच गए थे, 5 गुना ज़्यादा लोग पहुँच गए थे। कहा जा रहा था बहुत भारी भरकम भीड़ थी और यहाँ तक कि देखा जाए तो 40 से 45 करोड़ का कलेक्शन जो है अगर साउथ इंडिया से भी कर लेती है तो कहीं कोई बड़ी बात नहीं है कि वर्ल्ड वाइड जो आंकड़ा है 120 से 130 करोड़ का पोटेंशियल आपको इस फिल्म पर देखने को मिले। यहाँ ये मिनिमम कलेक्शन लेकर चल रहा हूँ। अगर मैं एडवांस बुकिंग और कंटेंट के धमाके को देखते हुए कह रहा हूँ कि भाई जिस तरह से ट्रेलर ने धूम मचाया है, लोगों ने प्यार सपोर्ट दिया है, कम से कम 120 से 130 करोड़ तो इस फिल्म का डे वन पर जी हाँ आराम से रहेगा, वो भी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन। मैं कम की बात कर रहा हूँ, मैक्सिमम क्या होगा वो तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन इससे ज़्यादा ही होगा। बात करें इस फिल्म के कलेक्शंस के बारे में तो कहा जा रहा है कि इसका जो लाइफ टाइम बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन होगा वो 800 करोड़ का पोटेंशियल, कम से कम 800 करोड़ का पोटेंशियल होगा, और अगर स्क्रीन प्ले और स्टोरी अगर इंगेजिंग हुई तो उससे भी बेहतर जा सकता है। डोमेस्टिक कलेक्शंस की अगर मैं बात करूं तो अगर ओवरसीज मार्केट को पकड़ के लेकर चलूं तो पुष्पा 1 ने ही ग्लोबल मार्केट में काफ़ी स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस दिया था। बहुत ही इजीली इस फिल्म का कहा जा रहा है कि कम से कम 200 करोड़ प्लस तो आराम से Pushpa2 जो है ओवरसीज मार्केट में भी अपना, आ, बेंचमार्क बना सकती है। तो आराम से कह सकते हैं कि टोटल वर्ल्ड वाइड जो है 1000 से 1300 करोड़ का कंटेंट जो है आराम से आपको देखने को मिल सकता है और ऑडियंस का सपोर्ट भी देखने को मिल सकता है। जी हाँ, 1000 से 1300 करोड़ रुपए तो अभी से प्रोडिक्शन किए जा रहे हैं।
वहीं हम बात करते हैं Pushpa 2 के वर्सेस Bollywood के साथ की कंपटीशन को लेकर। डायरेक्ट कंपटीशन अगर देखा जाए तो Bollywood की वीक फेज अगर देखा जाए तो Bollywood काफ़ी रिसेंट टाइम से बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अंडर परफॉर्म रही है। Pushpa 2 को इसका एक फ़ायदा उठा सकती है। जी हाँ, और देखा जाए स्टार पावर के मामले में Pushpa 2 के सामने अगर कोई big budget film Bollywood film release भी होती है तो टक्कर टफ होगी। जैसे कि सिंघम अगेन और हाल ही में सलमान खान की जो मूवी आई वो उतना अच्छा बॉक्स ऑफिस पर परफॉर्म नहीं कर पाई जो कि करना चाहिए था। साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए के बजट में बनी थी और साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए तीन हफ्ते में जाके ही रिकवर हो पाई है सिंघम अगेन की। तो कहीं कहीं देखा जाए तो थोड़ा सा मुश्किल है। और अगर हम कंटेंट क्वालिटी की बात करें तो Bollywood से ज़्यादा अच्छा कंटेंट देखा जाए तो साउथ की फिल्मों में देखने को मिलता है। और Pushpa 2 एक देशी और रॉ स्टाइल फिल्म है जो कि लोगों ने पहले ही उसके फर्स्ट पार्ट को काफ़ी पसंद किया, तो दूसरा पार्ट को लेकर तो लोगों में एक्साइटमेंट तो होगी ही। बात करें बॉक्स ऑफिस पर क्लैश की पॉसिबिलिटी की तो फिलहाल Pushpa 2 के रिलीज़ के दौरान हो सकता है कि कोई फिल्म बड़ी स्टार की फिल्म रिलीज़ हो, बट चांसेस काफ़ी कम है। कोई भी Pushpa 2 से डायरेक्ट भिड़ने की कोशिश नहीं करेगा। इसके मैक्सिमम चीज़ें सामने आ रही हैं कि काफ़ी लोग जो हैं Pushpa 2 से बिल्कुल भी भिड़ेंगे नहीं, क्योंकि भिड़ने के बाद इतना पता है कि उनके फिल्म को लॉस तो उठाना पड़ेगा ही। बात करते हैं अगर हम Pushpa 2 के बॉक्स ऑफिस पर डोमिनेशन डोमिनेंस की, तो इतना तय है कि भाई ये जो Pushpa 2 एडवांस बुकिंग के मामले में केजीएफ चैप्टर 2 से भी आगे निकल सकती है, इसकी संभावनाएं जताई जा रही है। बड़े आराम से इस फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो आराम से जो है आ, अगर हम हिंदी बेल्ट और अगर देखें अगर हम आ, साउथ के बेल्ट्स को मिलाकर लेकर चलें तो आराम से 35 से 40 करोड़ प्लस की एडवांस बुकिंग तो रहेगी ही Indian in India day one के लिए। और कंटेंट अपीलिंग की बात करें तो Pushpa 2 को लेकर देसी मास अपील है। रॉ स्टोरी जो है, रॉ की स्टोरी टेलिंग जो है इस फिल्म की काफ़ी Bollywood से तो काफ़ी बेहतर है, लार्जर देन लाइफ है। तो कहा जा सकता है कि भाई Pushpa 2 का जो है ना थैगडले वाला जो है ना कि झुकेगा नहीं, वही वाली बात होने वाली है। तो यहाँ पर जो है काफ़ी हिंदी में कहा जा रहा है कि भाई झुकने वाला नहीं है Pushpa Bollywood के आगे। और मार्केटिंग स्ट्रेटेजी की बात करें तो मेकर्स ने काफ़ी बेहतरीन मार्केटिंग स्ट्रेटेजी रखा है। जिस तरह से ट्रिपल आर और के जी एफ टू को प्रमोट किया गया था इंटरनेशनल मार्केट में, उसी तरह से इस फिल्म को भी इंटरनेशनल मार्केट में प्रमोट करने के बारे में सोचा गया है। तो इतना आप समझ सकते हो कि भाई Bollywood जो है फिलहाल अगर देखा जाए एज कंपेरेटिवली ना कंटेंट में उनके सामने टिक सकता है फिलहाल अगर Pushpa 2 से अगर कंपेयर करके देखें, और ना ही आ, उनकी जो प्लानिंग है प्रमोशंस के मेहनत जितना वो कर लेते हैं फिल्म के प्रमोशन के लिए, हर आ, हर तरह के लॉन्च इवेंट को रखना, ट्रेलर के लिए हाल ही में कितना बड़ा लॉन्च इवेंट रखा गया था, उतना लॉन्च इवेंट तो मैंने Bollywood की किसी फिल्म के लिए नहीं देखा कि इतना बड़ा लॉन्च इवेंट रखा गया हो। तो वैसे आप लोग क्या सोचते हैं इस पर, आपकी क्या ओपिनियन है Bollywood Pushpa 2 Vs Bollywood के साथ टक्कर को लेकर, इस पर आपकी क्या ओपिनियन है नीचे कमेंट्स में नीचे जरूर शेयर कीजिए। और आपको क्या लगता है क्या Pushpa 2 के आगे कोई भी फिल्म क्लैश करने की कोशिश भी करेगी या नहीं, इस पर अभी आपके क्या थॉट्स हैं वो भी शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफ़ी खास।